नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं big news. Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। बांका जिले में मानवीय क्रूरता से जुड़ी एक और सनसनीखेज खबर सामने आई है। जिले के katoriya मुख्यालय स्थित सुइया रोड में लोहे की रॉड से पीट पीट कर एक युवक की निर्मम हत्या कर दी गई है। हत्या की इस घटना को शुक्रवार की आधी रात के बाद अंजाम दिया गया है। पुलिस ने इस सिलसिले में तीन लोगों को हिरासत में लिया है। इस निर्मम हत्याकांड को लेकर इलाके में सनसनी फैल गई है। जानकारी के अनुसार शुक्रवार को आधी रात के बाद करीब एक बजे के आसपास katoriya बाजार में सुइया रोड स्थित पासी टोला में हत्या की यह अमानवीय और सनसनीखेज घटना हुई है। खबरों के अनुसार एक पुराने भूमि विवाद को लेकर अट्ठाईस वर्षीय युवक कपिल चौधरी की लोहे की रॉड से पीट पीट कर हत्या कर दी गई। युवक की हत्या की पुष्टि करने के लिए हत्यारों ने उसका गला भी दबाया। बताया गया कि मृतक कपिल चौधरी तेज नारायण चौधरी का पुत्र था। उसकी हत्या के बाद घटना की सूचना पुलिस को दी गई। सूचना पाकर पुलिस भी मौके पर पहुंची और मामले की पड़ताल शुरू की। पुलिस ने मृतक की लाश को कागजी खानापूरी के बाद पोस्टमार्टम के लिए बांका भेज दिया। पुलिस के अनुसार यह हत्याकांड एक भूमि विवाद को लेकर अंजाम दिया गया है। इस मामले में तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है, जिनसे पूछताछ की जा रही है। घटना को लेकर इलाके में सनसनी फैल गई है। पुलिस का कहना है कि जल्दी ही हत्यारे पुलिस की गिरफ्त में होंगे। उनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है।
हम लाइन घीची देलकै, बल तल घर आर बुताय देलकै आरो हमरा मा, मारि देलकै आरो ओकरा केबाड़ी खोली के लागि गेलै बाहर। हम हमरा बाहर ओकरा लागि गेलै बाहर, ओकरा मारि देलकै। तब हमरा होश एलै, हम बेहोश छलियै घरमे। तब हम बाहर निकललियै, गुड़कलो गुड़कलो सब हल्ला करलियै, चिचियेलियै अन्हारेमे घर तर बल तल कुछ नहि छलै, लाइट मारलकै हम नहि देखलियै, नहि जाने पारलियै, बेहोश छलियै हम।
के मार।
amarpur थाना क्षेत्र के कुल्हड़िया चौक के समीप amarpur की ओर से आ रही बाइक सवार ने अनियंत्रित होकर एक वृद्धा को धक्का मार दिया। हादसे में वृद्धा समेत बाइक सवार एक युवक जख्मी हो गया। जख्मी कुल्हड़िया गांव निवासी मंजू देवी एवं बाइक सवार युवक सजौर थाना क्षेत्र के दरियापुर गांव निवासी बिट्टू तांती का प्राथमिक उपचार amarpur स्थित स्थानीय रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर जख्मी युवक ने बताया कि दरियापुर गांव से अपने मित्र रोशन कुमार के साथ बाइक पर सवार होकर amarpur थाना क्षेत्र के लक्ष्मीपुर गांव स्थित अपने रिश्तेदार के घर आया था, जहां से वापसी के क्रम में कुल्हड़िया गांव के समीप बाइक अनियंत्रित हो गई और सड़क पार कर रही महिला को टक्कर लग गई। उपचार कर रहे डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति खतरे से बाहर बताया है।
पत्थर पर चक्का चल रहे क्या नहीं, चक्कर चक चक पत्थर धरे छौ बड़ा बड़ा, हम वही टकराए लग ठक बिगा गेलियै।
के मोटर मोटरसाइकिल पर कितने आदमी छलो तों?
कोई धक्का तो नहीं मारले। दो आदमी।
जिले में चल रहे योजनाओं की समीक्षा के साथ ही आगामी बाढ़ और सुखाड़ को लेकर जिला प्रशासन की तैयारी की समीक्षा की गई, जिसकी अध्यक्षता सूबे के उप मुख्यमंत्री सह जिला प्रभारी मंत्री रेणु देवी ने की। बैठक के दौरान बारी बारी से सभी विभागों के पदाधिकारियों से चल रही विकास योजनाओं की जानकारी लेने के साथ ही आगामी बाढ़ और सुखाड़ को लेकर हो रही तैयारियों का भी जायजा लिया गया। इस दौरान सूबे के ग्रामीण कार्य मंत्री जयंत राज सहित जिले के सांसद गिरधारी यादव के साथ सभी विधायक भी मौजूद थे। बैठक में हुई समीक्षा को लेकर जिलाधिकारी सुहर्ष भगत के द्वारा पदाधिकारियों से बारी बारी से अपने रिपोर्ट पेश करवाने के साथ और भी बेहतर करने का निर्देश दिया। प्रेस से बात करते हुए उप मुख्यमंत्री रेणु देवी ने कहा कि बांका जिला प्रशासन कोरोना के तीसरी लहर को लेकर भी तैयारी में जुटी हुई है, जिसके तहत आगामी पंद्रह अगस्त तक सदर अस्पताल का ऑक्सीजन प्लांट चालू होने के साथ ही डेढ़ वर्ष से ध्वस्त पड़े Chandan पुल का पुनर्निर्माण का कार्य भी शुरू होने की बात कही।
तीसरा फेज की तैयारी है उसके बारे में भी चर्चा हुई और उस चर्चा में हम लोग जो तैयारी किए हैं उसकी भी हम लोगों ने समीक्षा की है। और बाढ़ सुखाड़ का जो है उसके लिए हमने क्या क्या की है उसकी सारी तैयारी आज सभी पदाधिकारियों के साथ और प्रत्येक विभाग की चर्चा, जहां अगर कुछ कमी है उसको पूरा करने का आदेश दिया गया है और जहां अच्छा काम हो रहा है उसे और अच्छा करने का काम हो रहा है। और जितने अपने पी एच सी और अपने अनुमंडलीय हॉस्पिटल है उसको भी हम कैसे ग्रेड करके और अच्छे से तैयारी कर दें, जहां सी टी स्कैन भी आ रहा है उसकी और सारे सामान से लैस अभी तुरंत ऑक्सीजन आपके लगने वाले हैं प्लांट, तो ये सब सारी तैयारियां कैसी हैं उसको करके। और यहाँ का जो एक Chandan, सबसे बड़ा Chandan का हमेशा पुल का चर्चा होता था, तो आप देखे होंगे इस पुल की सारी बाधाएं दूर हो गई और काम भी शुरू हो गया।
तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।